इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बाइनरी कोडेड डेसिमल, सिंपली इसको बोल सकते हैं बीसीडी कोड, और अगर और टेक्निकल टर्म में जाएं तो इसको बाइनरी इनकोडेड डेसिमल भी बोल सकते हैं। तो जो डेसिमल नंबर हैं सिंपली उसके नाम से हमें रिफ्लेक्ट होता है कि जो डेसिमल नंबर्स हैं उनको इनकोड किया जा रहा है बाइनरी में, तो उनको बोलते हैं बीसीडी कोड। तो पहले तो ये बीसीडी कोड हैं क्या, उसको डिस्कस करते हैं, कितनी तरह के होते हैं, है ना। फिर उसके बाद इसकी ज़रूरत क्या बनी हमें, जो बीसीडी कोड बनाने की ज़रूरत क्या है, ठीक है। और फिर उसमें जो डिफरेंस है एक तरह से जो उसकी अरिथमेटिक में वो क्यों आता है, उसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। तो सबसे पहले आते हैं डेसिमल नंबर पे। तो डेसिमल नंबर बेस टेन नंबर है, तो हमारे पास टेन न्यूमरल्स हैं जीरो से लेकर नाइन तक। बाइनरी बेस टू नंबर है, तो हमारे पास सिर्फ दो न्यूमरल्स हैं, है ना, टू न्यूमरल्स हैं, एक है जीरो एक है वन, और उनके कॉम्बिनेशन से आगे क्या बनेगा, ठीक है। तो नाइन के बाद जैसे टेन आता है तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो गया, और उसके आगे जो भी गिनती आएगी इन सबके कॉम्बिनेशन से बनता जाएगा। ऐसे ही जीरो वन में इसके जीरो वन के बाद ही टेन आ जाता है, है ना, तो इनके कॉम्बिनेशन से जो भी बनता जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद इनके कॉम्बिनेशन से जो बनता जाएगा वो सब, तो किसी भी एक तरह से क्वांटिटी को उसका हम मैग्नीट्यूड शो कर रहे हैं तो वो हम नंबर के थ्रू करते हैं, है ना। तो जो इंक्रीमेंट है जीरो से वन, ऐसे यहाँ पर जीरो से वन, तो वन जो है इंक्रीमेंट दोनों में सेम है। तो जितने भी नंबर सिस्टम है, चाहे बाइनरी है, ऑक्टल है, हेक्साडेसिमल है, सबका जो इंक्रीमेंट है वो सबका सेम है, ठीक है। बस उसमें जो न्यूमरल्स हैं, कितने न्यूमरल्स उसको रिप्रेजेंट करने के लिए ले रहे हैं, तो उससे थोड़ा सा उसमें डिफरेंस आता है। अब जैसे कि जीरो और वन के लिए बाइनरी में जीरो और वन सेम है बिल्कुल, ठीक, पर टू के लिए यहाँ पर टू है, यहाँ पर है वन जीरो, तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बना है, ठीक। अब वन जीरो को अगर आपको इसको जाना है तो उधर हम वेट की हेल्प लेंगे। तो यहाँ पर जो वेटेज है बेस टू है, तो यहाँ पर उसका वेटेज है one multiply by two the power one और plus zero multiply by two the power zero, तो ये बना उसका, है ना। ऐसे ही इसका बन जाएगा। तो ये सब जो है अगर वेट के हिसाब से देखें तो वो हमारा जो डेसिमल नंबर सिस्टम है उसका इक्विवेलेंट हो जाता है, ठीक है जी। चलिए अब आगे चलते हैं। अब इसमें फ़र्क क्या है डेसिमल और बाइनरी में। बाइनरी में zero one one zero one one किया, तो अब देखो जीरो और वन में सिंगल डिजिट से काम चल रहा है, टू थ्री में टू टू बिट काम, टू बिट यूज़ करें, डिजिट नहीं बिट को बोलते हैं बाइनरी वाली को, ठीक है। तो जो डेसिमल जो बाइनरी जो डिजिट है उसको हम बिट बोलते हैं, है ना, ठीक है। तो टू वन जीरो थ्री के लिए वन वन, तो टू बिट में काम हो रहा है। फोर फाइव सिक्स सेवन के लिए थ्री बिट का यूज़ हो रहा है, और एट नाइन के लिए हमारा फोर बिट का यूज़ हो रहा है। पर अगर वहीं आप बीसीडी में देखें तो सबके लिए इक्वल फोर बिट है ना। तो जीरो को भी फोर बिट से रिप्रेजेंट करते हैं, वन को भी फोर बिट से रिप्रेजेंट करते हैं, और नाइन को भी फोर बिट से रिप्रेजेंट करते हैं। तो जीरो से नाइन तक को रिप्रेजेंट करने के लिए बीसीडी के ये फोर बिट के कोड हैं, ठीक है। तो बस क्या करना है, बाइनरी से आगे फोर बिट कंप्लीट करनी है, तो उसके आगे क्या करेंगे हम, जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड में उसमें हम उतनी ही जो ज़ीरो है वो फिल कर देंगे जितने में उसको हमें फोर बिट का बनाना है, ठीक है। तो ऐसे ही इसमें तीन जीरो आएंगे लेफ्ट हैंड साइड में, ऐसे इसमें भी तीन आएंगे, इसमें दो आएंगे, इसमें भी दो, इसमें एक, इसमें एक, इसमें एक, इसमें एक और इसमें कुछ नहीं, इस तरह का। तो ये जो बीसीडी का जो कोड है बेसिकली ये फोर बिट का कोड है। तो जीरो से नाइन तक को जब भी आप रिप्रेजेंट करोगे तो फोर बिट का ही यूज़ करोगे, ठीक है जी। अच्छा, इस कोड को बोलते हैं नेचुरल बीसीडी, ठीक है। तो फोर बिट का ही होता है, उसको निबल बोल सकते हैं, जो ग्रुप है फोर बिट का बाइनरी में उसको हम बोलते हैं निबल, ठीक है। अब फोर बिट के पास हमारे जो प्रोसेसर हैं वो हमारे जो है जैसे एट जीरो एट फाइव अगर हम पढ़ रहे हैं तो वो हमारा है एट बिट का, ठीक है। और जनरली हम यूज़ कर रहे हैं अब सिक्सटी फोर बिट के प्रोसेसर हैं, उससे पहले थर्टी टू बिट का यूज़ करते थे, उससे पहले सिक्सटीन बिट का था, तो इस तरह का। तो अब जो हमारा डेसिमल को, जो डेसिमल नंबर है अगर उसको हम एट बिट में कन्वर्ट करना चाहें कि एट बिट का हम BCD code बनाएं, तो इस तरह का तो होगा नहीं, है ना। तो बीसीडी वाला तो यही फोर बिट का कोड है नेचुरल जो है। तो अगर एट बिट का बीसीडी बनाएं तो उसमें क्या करेंगे, अपर निबल में जीरो जीरो फिल कर देंगे बस। तो यहाँ पर ये अपर निबल है, इसमें जीरो जीरो फिल कर दिया, ठीक है। तो जीरो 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 है, ऐसे ही यहाँ पर जीरो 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 वन है, यहाँ पर जीरो जीरो वन जीरो है। ये सबका जो जीरो से नाइन तक है, अपर वाली जो निबल है वो सब हमारी क्या है, जीरो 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 है। तो ये एट बिट के लिए हो गया, ठीक है। तो एट बिट का जो BCD code है इसको बोलते हैं अनपैक्ड बीसीडी, ये है अनपैक्ड बीसीडी, ठीक। अब यहाँ पर मैंने इसका क्लासिफिकेशन किया हुआ है, जो बीसीडी है कितने टाइप के हैं। एक है नेचुरल बीसीडी, तो फोर बिट है, नेचुरल बीसीडी फोर बिट का ही होता है। तो जो कोड है है ना, वो पार्टिकुलर जो डेसिमल जितना जो भी नंबर आएगा वो फोर बिट का ही कोड बनेगा। तो फोर बिट का है या उसको निबल, निबल का बोल सकते हैं, क्योंकि फोर बिट का जो ग्रुप है उसको निबल बोलते हैं। ऐसे ही अनपैक्ड बीसीडी वाला जो है वो एट बिट का या उससे ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। अगर सपोज करो हमारे पास सिक्सटीन बिट का प्रोसेसर है, तो यहाँ पर जो एट बिट और जो आएंगी वो सब जीरो जीरो ही रहेंगे, ठीक है। एस फिर आता है पैक्ड बीसीडी, तो पैक्ड बीसीडी एट बिट का हो सकता है और या उससे भी ज़्यादा हो सकता है। तो एट बिट का, ट्वेल्व बिट का, सिक्सटीन बिट का, तो फोर फोर बिट के ग्रुप में वो मतलब ऐड करते चले जाओ तो इतने बिट का हो सकता है, ठीक है जी। अब अनपैक्ड बीसीडी में यहाँ पर जो अनपैक्ड बीसीडी की डिसएडवांटेज ये है, तो सपोज़ करो अब यहाँ पर जितनी भी आप देख रहे हो अपर वाली जो निबल है वो सारी क्या है, जीरो जीरो से फिल की हुई है, तो कोई इन्फॉर्मेशन तो है नहीं। बस जब क्या किया है एट बिट में, जब एट बिट का हमारे पास मेमोरी है या कुछ इस तरह का है, उसको पूरा पूरा एक रजिस्टर को जो अनयूज्ड बिट हैं उनमें हमने जीरो फिल कर दिया। करना पड़ रहा है क्योंकि पूरा का पूरा एट बिट एक साथ ही हमारी यूज़ होती हैं, है ना। ऐसा तो नहीं कि फोर बिट अलग है और फोर बिट अलग यूज़ कर सकते हैं, तो ऐसी तो फैसिलिटी है नहीं कि एट बिट ही वो पूरा एट बिट का रजिस्टर होता है मेमोरी का, और वो सारा ही सारा साइमल्टेनियसली सारे के बिट एक साथ ही एक्सेस करते हैं, ठीक है। तो अपर वाली जो है वो निबल सब जीरो जीरो हैं, तो वो सब क्या हो रहा है, वेस्ट हो रही हैं। तो इसके वेस्ट होने की वजह से क्या हो रहा है, अगर हमारा कुछ जो डेसिमल नंबर है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो वो क्या रहा है, बहुत सारी मेमोरी हमारी वेस्ट हो जा रही है। तो मेमोरी क्राइसिस वैसे ही है, तो उसको जो मेमोरी को, जो हमारा जो ये ज़्यादा मेमोरी ले रही है तो उसको कम करने के लिए क्या किया है, यहाँ पर हमने बनाई पैक्ड बीसीडी। अब सपोज़ करो एक एग्जांपल ले लेते हैं कि हमारे पास नंबर है एक टू और एक नंबर है हमारे पास थ्री। तो टू का जो कोड बनेगा वो बनेगा जीरो जीरो, जो फोर बिट नेचुरल बीसीडी जो है जीरो जीरो वन जीरो, और थ्री का बनेगा जीरो जीरो वन वन, ठीक है। एट बिट में अगर इसको एक कोई एट बिट का प्रोसेसर है उसमें हमें सेव कराना है, या एट बिट या उससे ज़्यादा का है, ठीक है, तो ये चार बिट तो रहेंगी ही, जो लोअर नेबल है वो तो हमारी शो करेगी जीरो जीरो वन जीरो, और बाकी की जितनी भी बिट बनेंगी आगे की वो सब जीरो जीरो से फिल करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर एट बिट के लिए एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो यहाँ पर ये चार बिट जो है वेस्ट हो रहे हैं। ऐसे ही ये थ्री को, इसको हमें एट बिट में सेव करना पड़ रहा है, तो जीरो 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 और फिर ये बना हमारा जीरो जीरो वन वन, तो यहाँ पर ये फोर बिट सेव जो है, फोर बिट जो है हमारी वेस्ट हो रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फिर एक टेक्निक हमने निकाली, टेक्निक ये निकाली कि ट्वेंटी थ्री को, ये जो टू और थ्री हैं इनको एक साथ सेव करा दें, तो ट्वेंटी थ्री बना दें, तो टू का कोड आ जाएगा और थ्री का कोड आ जाएगा और एक बाइट में काम हो जाएगा। अब ये दो बाइट ले रही हैं, तो अब अगर हम दोनों को एक साथ कंबाइंड कर दें तो ये बन जाएगा पैक्ड बीसीडी। तो बेसिकली अब ये ट्वेंटी थ्री नहीं है, ठीक है। तो ये जो आ, मतलब टू थ्री है, अब इस टू थ्री को हमने सेव कराने के लिए ट्वेंटी थ्री बना दिया, इसको थर्टी टू भी बना सकते हैं, ठीक है ना। तो वो सब प्रोग्रामर सब प्रोग्रामर के ऊपर है कि वो अपना किस तरह से उस डेटा को सेव कर रहा है, ठीक है। तो जैसे सीक्वेंस मेमोरी में जा रहा है तो वो दो दो का कॉम्बिनेशन बनाता जाएगा, ठीक है। तो अब वो जो अब एक ओड में आएगी एक इवन में आएगी, तो ओड वाले को वो पहले ले रहा है जो एड्रेस है मेमोरी का, तो इस तरह से उसको वो क्लासीफाई कर सकता है कि जैसे टू और थ्री सपोज करो ये मेमोरी लोकेशन है कोई two zero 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 H में पड़ा हुआ है टू, ये two zero zero one H में पड़ा हुआ है, तो ओड वाली का जो है उसको पहले रखना चाह रहा है, नहीं सॉरी ये इवन वाला है ऊपर वाला, ये ओड वाला है। तो सपोज करो वो जो है इवन वाले को अपर निबल में सेव करना चाह रहा है, है ना, तो इस तरह का प्रोग्राम बना सकते हैं कि अपर वाले को सेव कर रहा है, या कोई प्रोग्रामर कर रहा है कि वो जो ओड नंबर वाला जो एड्रेस है, जो उसका नंबर है, उसको वो अपर निबल में सेव कर रहा है, तो वो प्रोग्रामर पॉइंट ऑफ व्यू से है, ठीक है। तो यहाँ कुछ मीनिंग चेंज नहीं हो जाएगा, क्योंकि देखो अनपैक्ड बीसीडी हमने नंबर लिए थे टू और थ्री, इसको पैक्ड बनाया क्योंकि मेमोरी ही हमें कम से कम यूज़ करनी थी। उसके बाद जब आगे अगर उनको यूज़ करेंगे, उनको आगे प्रोसेस करना है, तो क्या करेंगे, इन दोनों को सबको अलग अलग कर देंगे, ठीक है। तो अलग अलग भी उसी सीक्वेंस में करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि टू और थ्री लिया है, तो टू और थ्री को अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो टू को पहले, मतलब अगर सपोज करो ये पहला एड्रेस है, ये थ्री का एड्रेस है, और एड्रेस के अकॉर्डिंग ही हमें जैसे जो पहले फिल किया है उसको प्रोसेस करना है, तो टू को पहले निकाल लेंगे, थ्री को पहले निकाल के प्रोसेस करेंगे और थ्री को फिर बाद में उससे अलग करके प्रोसेस करेंगे। तो Packed B C D to unpacked B C D और ये इस तरह के जो प्रोग्राम है वो मैंने उसमें डाले हुए हैं माइक्रो प्रोसेसर वाले में, ठीक है। तो यहाँ पर आते हैं तो 23 जब इसको बनाएंगे तो टू का BCD code लिख देंगे और थ्री का BCD code लिख देंगे। तो अपर निबल में टू का BCD code बनेगा जीरो जीरो वन जीरो और थ्री का जो बनेगा वो बनेगा हमारा जीरो जीरो वन वन। ऐसे ही थर्टी टू का तो जीरो जीरो वन वन और टू का बनेगा जीरो जीरो वन जीरो। तो ये हमारा टू थ्री और थ्री टू का, ठीक है। अब सपोज करो हमें ट्वेंटी थ्री का कोड लिखना है, एक नंबर है, होल नंबर है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री का भी यही कोड बनेगा, ऑलराइट, ठीक। और यहाँ पर अगर थर्टी टू का लिखना है तो थर्टी टू का यू बनेगा। तो डिपेंड करता है वो किस तरह प्रोसेस कर रहा है। तो अब सपोज करो ये हमारे नंबर थे टू थ्री, सेव कराया इसको टू और थ्री को इस तरह हमने सेव कराया, ये सेव कराया। तो अब उसको अगर आगे, ये तो सेव है, अगर इसको प्रोसेस करना चाह रहे हैं तो इस निबल को अलग कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर टू थ्री था, टू थ्री से ट्वेंटी थ्री बना, तो उसको वापस हमें क्या बनाना पड़ेगा, जीरो टू और जीरो थ्री बना के उसको फिर प्रोसेस करेंगे, ठीक है। अब सपोज करो नंबर है एक ट्वेंटी थ्री होल, ठीक है, एक है थर्टी टू, तो अब इनको हमें प्रोसेस करना है। तो इसमें क्या करेंगे, एट की eight bit as it is he process होंगी, ठीक है जी। ऐसे ही थर्टी टू में ये एट की एट बिट एक साथ प्रोसेस होंगे। तो इसमें क्या, पहले हम क्या कर रहे थे, ट्वेंटी थ्री में टू अलग निकाल लिया, थ्री अलग निकाल लिया। अगर हम पैक्ड, मतलब पैक्ड BCD अगर लेके चल रहे हैं तो वो अनपैक्ड करेंगे उसको, ठीक है। अगर हम उसको पूरे को ही BCD नंबर बना के चल रहे हैं, जैसे ट्वेंटी थ्री कोई नंबर है वो होल नंबर है, तो उन दोनों को साथ में रख के और एक साथ ही प्रोसेस करेंगे, ठीक है जी। अगर ऐड कर रहे हैं तो लोअर निबल को पहले करेंगे, इससे फिर कैरी अगर उधर जाती है, है ना, वो तो उसके साथ ऐड करेंगे, फिर उसमें दूसरी कंडीशन चेक करते हैं। तो BCD एडिशन में अगले नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, तो BCD का किस तरह एडिशन होता है और उसकी प्रोग्रामिंग, ठीक है। फिर BCD सब्ट्रैक्शन और उसकी प्रोग्रामिंग माइक्रो प्रोसेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एट जीरो एट फाइव के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। तो ये है। अब ये तो है कि BCD code होते क्या हैं, अभी तक तो ये डिस्कस किया है। अब इसकी ज़रूरत क्या है उसको समझ लेते हैं। तो BCD code की हमें बेसिकली ज़रूरत क्या पड़ती है, हम करते हैं डेसिमल नंबर सिस्टम पे काम, तो जीरो से नाइन तक के नंबर हैं हमारे पास, या इनके कॉम्बिनेशन से नंबर बनते हैं। माइक्रो प्रोसेसर जो काम करता है वो बाइनरी नंबर सिस्टम पे काम करता है। आप सपोज करो एट बिट का प्रोसेसर है, ठीक है, तो या फोर बिट का प्रोसेसर ले लेते हैं पहले, ये फोर बिट का प्रोसेसर है, ठीक है जी। तो अब मैं चाह रहा हूँ कि मैं सिक्स और सेवन को ऐड करूँ, ठीक है। तो सिक्स का जो कोड बनेगा, फोर बिट का प्रोसेसर है, तो सिक्स को अगर मैं ऐड करूँगा तो वो बनेगा जीरो वन वन जीरो, और सेवन का आएगा one, sorry zero one one one, ये बनेगा। तो सिक्स सेवन को अगर जिस तरह मैं ऐड करता हूँ तो वो बनेगा मेरा थर्टीन, पर अगर इसको मैं ऐड कर रहा हूँ तो ये बनेगा वन या जीरो, ये वन और ये वन, तो ये आया मेरा ये, ठीक है, तो थर्टीन आया और यहाँ पर क्या आया है वन वन जीरो वन। तो ये होता है, इसको हेक्साडेसिमल में अगर रिप्रेजेंट करें तो सी होता है, पर मेरा रिजल्ट आना चाहिए था थर्टीन, पर आया है मेरा वन वन जीरो वन। तो मैं ये चाहता हूँ जिस नंबर सिस्टम पे मैं काम कर रहा हूँ, कंप्यूटर कर रहा है बाइनरी नंबर सिस्टम पे काम, अगर फोर बिट ले रहे हैं तो फोर बिट में एक डिजिट बनती है हेक्साडेसिमल नंबर की जीरो से एफ तक, तो वो तो जीरो से एफ तक जाएगा, है ना। तो मैं ये चाहता हूँ कि मेरा जो कंप्यूटर है वो अलग नंबर सिस्टम पे काम कर रहा है, उसकी अरिथमेटिक अलग तरह की है। मैं जिस नंबर सिस्टम पे काम करता हूँ वो डेसिमल नंबर सिस्टम है और मेरी अरिथमेटिक उससे अलग है, ठीक है। पर मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं उसको अगर कोई डेसिमल नंबर दे रहा हूँ, ठीक है, वो मेरा रिजल्ट डेसिमल में ही दे। मतलब अगर मैंने यहाँ पर सिक्स सेवन करके मुझे थर्टीन आ रहा है तो यहाँ पर सी नहीं आना चाहिए, सही है, कितना आना चाहिए, थर्टीन ही आना चाहिए। तो अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हम आगे कंडीशन लगाएंगे कुछ, ठीक है, तो वो हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस। तो ज़रूरत इसलिए है कि हम डेसिमल नंबर में हमने जो फीड किया, हमारा रिजल्ट भी प्रोसेस होके एडिशन या सब्ट्रैक्शन या कुछ भी इस तरह करके वो हमारा रिजल्ट भी इसी नंबर में दे, इसी नंबर सिस्टम में दे, ठीक है जी। बस ये इसके लिए हमने बीसीडी कोड बनाए और ये फोर फोर बिट के हैं, तो एक निबल के हैं इस तरह के, ठीक है जी। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे बाइनरी सॉरी बीसीडी एडिशन और उसका प्रोग्राम, माइक्रोप्रोसेसर के लेके प्रोग्राम बनाएंगे एट जीरो एट फाइव को लेके, और फिर सब्ट्रैक्शन को डिस्कस करेंगे किस तरह सब्ट्रैक्शन होगा, ठीक है। तो इस तरह का, चलिए इसको यहीं रोकते हैं।